Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे रिगार्डिंग NEAR Protocol, एक ऐसा Crypto जिसने काफी हल्ला मचाया in the last bull run, जहां पे काफी अच्छा उसका प्राइस जंप हुआ था। बट यस, उसके बाद 2022 से जब वो फॉल करना शुरू हुआ तो बहुत बुरा फॉल हुआ है, from let's say about twenty one dollars to currently trading below two dollars. क्या फ्यूचर नजर आता है NEAR Protocol का? क्या वो रीगेन कर सकता है वापस द प्राइस पॉइंट जो उसने टच करा था in the last bull run? इसके बारे में बात करते हैं इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने Crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने Crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो Crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। जहां पे हम लोग मार्केट में जाते हैं एंड हम देखते हैं कौन सा Crypto हमारे Portfolio में होना चाहिए, कौन सा Crypto हम यहाँ पे रख के रख सकते हैं फॉर अ लॉन्गर ड्यूरेशन, वहां पे बहुत सारे ऑप्शंस हम लोगों को मिलते हैं। बट यस, उनमें से कई Crypto का यहाँ पे नाम दिया जाता है as an Ethereum killer. Ethereum killer इसलिए दिया जाता है because Ethereum जो है वो मार्केट लीडर है, जहां पे हम बात करते हैं ब्लॉकचेन की। वहीं पे एक ऐसा Crypto है जो लास्ट बुल रन में काफी लोग तो उसके बारे में बात जरूर कर रहे थे, बट बात करें आज के टाइम में तो बहुत कम लोग उसके बारे में बात करते हैं। क्या चीजें चल रही है NEAR Protocol में, क्या NEAR Protocol एक सीरियस कंपटीशन बन सकता है टू इथेरियम, इसके बारे में भी बात करेंगे। चलते एक बार कॉइनजेको ऐप में मार्केट का हाल देख लेते हैं, देख लेते हैं NEAR Protocol का करंट प्राइस क्या है, NEAR Protocol को आप कहां पे रख सकते हो उसके बारे में भी बात करेंगे। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइनजेको ऐप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is आप पॉइंट फाइव परसेंट, बीटीसी की बात करें पॉइंट थ्री परसेंट आप है, ई जो है पॉइंट फाइव परसेंट डाउन चल रहा है। थोड़ा सा हम नीचे आते हैं, थर्टीज के रेंज में आपको दिखाई देगा NEAR Protocol 37 रेंज में चल रहा है करंटली। करंटली अगर प्राइस पॉइंट की बात करें तो one dollar ninety two cents का चल रहा है, वन पॉइंट फोर परसेंट डाउन है। काफी बुरी तरह पटका है NEAR Protocol, इसमें कोई शक नहीं है। लास्ट वन ईयर का अगर हम चार्ट खोल के देखें तो फिफ्टीन डॉलर्स के ऊपर था, आज के टाइम में टू डॉलर्स के नीचे चल रहा है NEAR Protocol। इतना ड्रास्टिक मूव करा है डाउन साइड में कि देख के कहीं ना कहीं डर भी लगता है, क्या NEAR Protocol परचेज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। बट जहां पे हम बात करते हैं NEAR Protocol की तो काफी चीजें यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग है। सबसे पहले बात कर लेते हैं ईयर टिल डेट 84.9% चल रहा है NEAR Protocol अगर आप कंपेयर करते हो from one year. Last 60 days से 24.8%, लास्ट 30 डेज से 16.9%। बात करें मार्केट कैप रैंकिंग की, थर्टी सेवेंथ पोजीशन में करंटली चल रहा है। 24 आवर्स हाई एंड लो आप देख सकते हो one dollar ninety nine cents and one dollar ninety one cents. बात करें इसके ऑल टाइम हाई की, जैसे हम लोग बात कर रहे थे twenty dollar forty four cents का NEAR Protocol चल रहा था एक टाइम में, जहां पे हम बात कर रहे थे बुल रन की, जहां पे हम बात कर रहे थे हम सब लोग खुश थे कि मार्केट जो है वो ग्रीन में है। एंड बात उस टाइम ये भी चल रही थी कैसे NEAR Protocol जो है एक सीरियस कंपटीशन है फॉर इथेरियम। काफी लोगों ने तो उस टाइम price prediction भी कर दी थी NEAR Protocol की कि NEAR Protocol जो है वो हंड्रेड डॉलर्स तक जाएगा।
बट वहां तक नहीं गया। Twenty dollar forty four cents उसका ऑल टाइम हाई बना एंड वहां से वापस फॉल हुआ। एक्सचेंजेस की बात करें तो मोस्ट ऑफ द एक्सचेंजेस में NEAR Protocol ऑलरेडी लिस्टेड है। इन्फो सेक्शन में चले एंड वेबसाइट में चले तो ज़्यादा कुछ खास यहाँ पे बताया नहीं है। जो चीज़ हम लोगों को ऑलरेडी पता है रिगार्डिंग NEAR Protocol, वही चीज़ यहाँ पे इन्होंने दोबारा बता रखी है। Create without limits on a web three platform that leaves barriers behind. अगर यहाँ पे आप एक डेवलपर हो तो यहाँ पे आपके लिए काफी अच्छे बेनिफिट जो है वो NEAR Protocol आपको देता है। वो क्या-क्या चीजें हैं उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। बट यस, एक NEAR Protocol एक ऐसा Crypto जरूर है जहां पे हम बात करते हैं एडवांटेजेस की, तो एडवांटेजेस आप साइड में पढ़ सकते हो। पॉइंट जीरो वन डॉलर जो ऑलमोस्ट हो गया वन सेंट जो है उसकी ट्रांजैक्शन कॉस्ट है। 25 मिलियन अकाउंट्स इसके ऑलरेडी हैं। फोर लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड जो इसकी है वो डेली ट्रांजैक्शन है। Time to finality is point two seconds. बात करें अगर कार्बन न्यूट्रल की एंड लो एनर्जी फुटप्रिंट्स की, उसके बारे में इससे कंपैरिजन करना एकदम बेकार है, क्योंकि जहां पे हम बात करते हैं बिटकॉइन की, वहीं पे अगर हम बात करें NEAR Protocol की, तो जो गैप है वो बहुत ही मैसिव है। NEAR Protocol यहाँ पे काम करता है ऑन कार्बन नेगेटिव एंड यहाँ पे जो लो एनर्जी इसकी एफिशिएंसी है वो काफी अच्छी है। बात करें NEAR Protocol में हाल फिलहाल में क्या चल रहा है, क्या लेटेस्ट अपडेट है NEAR Protocol, तो वो सुन के भी आपको अच्छा लगेगा। बट वहां जाने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट और करना चाहते हैं। कोई भी Crypto हो, चाहे बिटकॉइन क्यों ना हो, इथीरियम क्यों ना हो, अपनी रिसर्च करे बिना कोई भी Crypto ना परचेज करें। या हम उन क्रिप्टोज के बारे में बात कर रहे हैं जो हमारे Portfolio में है एंड हम उनका क्या फ्यूचर देखते हैं, do we see a future in them और नॉट, because हम आपके फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हैं। कल जाके कोई भी Crypto में कुछ भी गड़बड़ होती है, सो आपका पैसा है, आपका रिस्क है, सोच समझ के ही इन्वेस्ट करिएगा। तो जैसे हम लोग बात कर रहे थे कि NEAR Protocol में करंटली क्या चल रहा है, आप साइड में देख सकते हो। Near is the blockchain operating system. The largest unveiling on Near Day at ETH Endeavor was Near's ambition to be the blockchain operating system. अब इसमें होता क्या क्या है वो आप साइड में देख सकते हो। BOS, blockchain operating system, aims to tackle several critical challenges around the building front end for Web3 application, including access, security, composability and agility. With BOS, users always have the ability to locally run blockchain applications, which helps assure robustness and censorship resistance while maintaining user-friendly experience. तो यहाँ पे काफी चीजों में जो है NEAR Protocol आज के टाइम में भी काम कर रहा है। तो अगर हम बात करें लास्ट बुल रन की, तो काफी लोग तो ये मान के चल रहे थे कि NEAR Protocol के यहाँ पे रुकना इंपॉसिबल एक टास्क हो जाएगा। जहाँ पे लोग बात कर रहे थे कि NEAR Protocol का प्राइस टारगेट जो है काफियों का हंड्रेड डॉलर्स तक है, बट आज के टाइम में क्या वो प्राइस टारगेट रिवाइज है? ऑब्वियसली हुए, खाली near के नहीं हुए, काफी क्रिप्टोज के यहाँ पे लोगों ने प्राइस टारगेट रिवाइज करे हैं, बिकॉज इतना मेजर जो फॉल आया था इन 2022 वो कहीं ना कहीं रिकवर होता हुआ देखते हुए मुश्किल लगता है। बट उसी के साथ बात करें जो भी क्रिप्टोज फॉल हुए वो अपना ऑल टाइम हाई तो जा ही सकते हैं। बात करें NEAR Protocol की, अगर यहाँ पे चीजें जो है जैसी हो रही हैं वैसे आगे चलते रहे तो yes, it can very easily touch its all time high which was twenty dollar forty four cents. Current price से अगर हम कंपेयर करते हैं तो ऑलमोस्ट टेन एक्स से ज्यादा यहाँ पे आपको रिटर्न मिलते हैं।
एक छोटी सी कैलकुलेशन करते हैं, फिर वापस आएंगे कि क्या-क्या चीजें और यहाँ पे NEAR Protocol कर सकता है। तो बात करें कि अगर हम आज की डेट में हंड्रेड डॉलर्स डालते हैं NEAR Protocol एंड उसको डिवाइड करते हैं विद the current price जो कि चल रहा है one dollar ninety two cents, तो हमारे पास आते हैं अराउंड फिफ्टी टू near टोकन्स। इसको अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं विद ट्वेंटी पॉइंट फोर्टी फोर तो हमारे पास आते हैं यहाँ पे अराउंड वन थाउजेंड सिक्सटी फोर टोकन्स, जिसको आप मल्टीप्लाई करते हुए एटी टू अराउंड eighty seven thousand rupees आप यहाँ पे बनाते हो कि अगर NEAR Protocol अपना ऑल टाइम हाई भी टच करता है, which is a good amount. I don't think it is a bad amount, क्योंकि यहाँ पे जहाँ पे हम देखते हैं ऐसे प्रोजेक्ट्स, ऐसे crypto जो बहुत नीचे आते हैं, हम वहां पे देखते हैं क्या वहां पे पॉसिबिलिटी हो सकती है। NEAR Protocol टॉप फिफ्टी प्रोजेक्ट है, बट इसका मतलब ये नहीं कि वो एकदम सेफ एकदम सिक्योर है। जो हुआ लूना के साथ वो किसी भी प्रोजेक्ट के साथ हो सकता है। इसलिए हम हमेशा बोलते हैं डाइवर्सिफाई करो अपनी investment, कभी भी कोई एक crypto या एक प्रोजेक्ट में सारा पैसा ना डालें एंड इसको परचेज हमने एक साथ नहीं करना है। NEAR Protocol का अगर हम लास्ट वन ईयर का चार्ट देखें तो काफी बार इसका प्राइस जो है करंट प्राइस से नीचे भी गया था। आप यहाँ पे साइड में देख सकते हो around one dollar twenty six cents तक ये गया था एंड वहां से रिकवर होता हुआ अभी चल रहा है। ज्यादा यहाँ पे रिकवरी नहीं देखने को मिली है, ऑल्दो ज्यादा यहाँ पे रिकवरी हमने देखने को नहीं मिली है, मोर डाउन साइड रहा है than the upper side. But क्या NEAR Protocol आगे जाके हमें अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है? What do you think? अगर आप लोगों के पास NEAR Protocol है, आप लोगों को क्या लगता है, क्या NEAR Protocol में एक पोटेंशियल है to give the good returns to all its investor, या NEAR Protocol एक ऐसा प्रोजेक्ट रहेगा जो आया था as an Ethereum killer but खुद वो मार्केट से बाहर चला गया? आप लोग बताओ, आप लोगों के क्या थॉट्स हैं, what are your targets? अगर आप लोग NEAR Protocol होल्ड करके चल रहे हो हमारी तरह, क्या आपके टारगेट्स हैं, कहां तक आपको लगता है NEAR Protocol पहुंच सकता है? सारी चीजें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप बता सकते हो। उसी के साथ जैसे हमने आपको बताया था कि हम आपको बताएंगे कि NEAR Protocol आप कहां पे स्टोर करके रख सकते हो। वॉलेट इज वेरी नेसेसरी आज के टाइम में, जहां पे कुछ टाइम पहले बाइनेंस ने अपनी ट्रेडिंग बंद कर दी थी, काफी लोग नर्वस हो गए थे कि क्या होगा उनके क्रिप्टोज का। इन्फो सेक्शन में आप जाते हो, उनकी वेबसाइट में अगर आप जाते हो, कोई भी अगर आदमी जा रहा है इनकी वेबसाइट में, I would again से कि आप वेबसाइट एक बार और यहाँ पे चेक कर लेना, ऑल्दो हम इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे, वहां से भी आप जा सकते हो। नाउ यहाँ पे आपको आता है चूज अ वॉलेट, आप वॉलेट में चूज कर सकते हो कौन से वॉलेट में आपने अपने क्रिप्टोज रखने हैं, NEAR Protocol कहाँ पे रखना है। एंड यहाँ पे काफी अलग-अलग टाइप के वॉलेट्स आपको अवेलेबल हैं। सबसे पहले वेब वॉलेट जो हम भी यूज कर रहे हैं, प्रोज आप देख सकते हो, कॉन्स आप देख सकते हो, सबके प्रोज एंड कॉन्स यहाँ पे बताए हैं। ब्राउजर एक्सटेंशन है, मोबाइल वॉलेट्स, ऑल्दो मैं इसमें आप शिफ्ट करने की सोच रहा हूँ, बट करेंटली अभी ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी हमने वेब वॉलेट यहाँ पे यूज कर रहे हैं, इसका हार्डवेयर वॉलेट जो है वो भी आप यूज कर सकते हो। तो यस, ये चीजें आपको एक बेनिफिट देती है because यहाँ पे आप स्टेकिंग भी कर सकते हो। वेब वॉलेट में इनके स्टेकिंग ऑप्शंस भी हैं, वो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। तो साइड में आप देख सकते हो इनका खुद का वेब वॉलेट है, ये अभी अभी हमने क्रिएट करा है आप लोगों को दिखाने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो सेंड रिसीव, अगर आपको यहाँ पे भेजने हैं तो यहाँ पे आप रिसीव दबाओगे एंड your ID is है। यहाँ पे आप अपने NEAR Protocol जो है वो भेज सकते हो। कलेक्टेबल्स भी आप यहाँ पे रख सकते हो। बात करें अगर स्टेकिंग की तो स्टेकिंग का ऑप्शन भी यहाँ पे आपको मिल जाता है, आप स्टेक कर सकते हो अपने crypto यहाँ पे वेरी इजीली।
अब ये चीजें हैं जो आपको करनी चाहिए rather than keeping your crypto in the exchanges. यहाँ पे आप रखते हो तो ज्यादा सेफ है, ज्यादा सिक्योर है आपके क्रिप्टोस। एंड इवेंचुअली जब आप एक लॉन्ग टाइम होल्ड के बाद वो क्रिप्टोस बेचते हो तो एटलीस्ट आपके पास Crypto होंगे। ऐसा नहीं होगा कि कोई एक्सचेंज बंद हो गया है और आप अपने क्रिप्टोज विड्रॉ नहीं कर पा रहे हो। That is the last thing any crypto investor would want. आप लोगों के क्या थॉट्स हैं regarding near protocol, comment section में कमेंट करके जरूर बताइएगा। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.